नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बोर्ड मई जून में होगी जैक की आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा ली जाने वाली आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा अब मई जून में होगी। पहले ये परीक्षाएं मार्च महीने में आयोजित की जाती थी। राज्य सरकार ने कोरोना काल में लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने की वजह से इस बार सत्र की अवधि बढ़ाने का निर्णय लिया है। स्कूल स्तर पर होने वाली वार्षिक परीक्षा भी मई जून माह में आयोजित की जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। वहीं जैक की दसवीं और बारहवीं की बोर्ड की परीक्षा मार्च के अंतिम सप्ताह में लेने का निर्णय लिया गया है। ऐसा दूसरे बोर्ड की परीक्षाओं को ध्यान में रख कर लेने का निर्णय लिया गया ताकि जैक की परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थी अगली कक्षा में नामांकन में पिछड़ न सके। अन्य सभी कक्षाओं की परीक्षा मई जून माह में आयोजित की जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग चरणबद्ध ढंग से सत्र को नियमित करेगा। बता दें कि आठवीं, नौवीं और बारहवीं की परीक्षा जैक द्वारा आयोजित की जाती है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand के कई इलाकों में एक बार फिर से पश्चिमी विक्षोभ और उससे जुड़े साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर दिखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार 9 फरवरी को Jharkhand के उत्तर और मध्यवर्ती इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 10 फरवरी को उत्तरी, मध्य और दक्षिणी पूर्वी भागों में भी बारिश के आसार हैं। इन इलाकों में वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। Jharkhand में अभी नहीं होंगे पंचायत चुनाव। Jharkhand में पंचायत चुनाव फिलहाल टलता दिख रहा है। मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण से संबंधित निर्णय पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। इसका फैसला आने तक मामला लटका रहेगा। इस मामले में कोर्ट के आदेश का अध्ययन करने के बाद ही राज्य निर्वाचन आयोग आगे कदम बढ़ाएगा। ज्ञात हो कि मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव टलने का कारण यह है कि वहां नए सिरे से पंचायतों का परिसीमन किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में मनोहर नागर बनाम मध्य प्रदेश सरकार के मामले में आरक्षण से संबंधित मसले पर कोर्ट ने आरक्षण का आधार पूछा तो मध्य प्रदेश सरकार को फिर से पंचायतों का परिसीमन करना पड़ा है। अब इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट की डबल बेंच के फैसले पर Jharkhand में भी पंचायत चुनाव टलने की संभावना है। Jharkhand में नक्सली संगठन जेजेएमपी व टीपीसी में मुठभेड़। Jharkhand में दो नक्सली संगठन जेजेएमपी व टीपीसी के उग्रवादी आपस में ही भिड़ गए। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने मुठभेड़ की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि वर्चस्व को लेकर दोनों नक्सली संगठन आपस में भिड़े हैं। Jharkhand के लातेहार के जंगल में उग्रवादी संगठन जेजेएमपी व टीपीसी के नक्सली आपस में टकरा गए। इस दौरान दोनों ओर से फायरिंग हुई। बताया जा रहा है कि जेजेएमपी दस्ते का नेतृत्व गणेश लोहरा एवं टीपीसी दस्ते का नेतृत्व गोविंद कर रहा था।
साहेबगंज में पहाड़ पर बनेगी 31 किलोमीटर लंबी सड़क। Jharkhand के साहेबगंज में पहाड़ पर रहने वाले लोगों के लिए विकास का द्वार खोलने की पहल की गई है। पहाड़ पर रहने वाले लोगों को बेहतर सड़क सुविधाएं मिलेंगी। ये गांव सीधे जिला मुख्यालय से जुड़ जाएगा। इसके लिए जिला मुख्यालय से मंडरो तक लगभग 31 किलोमीटर सड़क बनाई जाएगी। इस बाबत वन विभाग ने राजमहल सांसद विजय हांसदा को प्रस्ताव दिया है और आवश्यक दस्तावेज भी दिया है। साहेबगंज के बड़ा बेतौना से मंडरो तक सड़क बनने का प्रस्ताव वन प्रमंडल पदाधिकारी मनीष तिवारी ने राजमहल सांसद विजय हांसदा को दिया है और आवश्यक दस्तावेज भी सौंपे हैं। 25 फरवरी से शुरू हो रहा Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र इसी माह 25 फरवरी 2022 से आरंभ हो रहा है। इस बार बजट सत्र थोड़ा लंबा होने के साथ साथ कई मायनों में महत्वपूर्ण भी होगा। सरकार की ओर से बजट में कई घोषणाएं सामने आ सकती है। उधर मुख्य विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी भी Hemant सरकार को घेरने की तैयारी कर रही है। भाजपा के विधायकों के कई मुद्दों को लेकर अभी से तैयारी शुरू कर दी है। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग के अनुसार Jharkhand बजट के पहले दिन Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस सदन में अभिभाषण पेश करेंगे। चतरा में तिलक में खाना खाने के बाद 500 लोग बीमार, सभी अस्पताल में भर्ती। तिलक समारोह में भोजन खाने से बीमार हुए करीब 500 लोगों में से 400 लोग पूरी तरह स्वस्थ हो गए हैं, लेकिन 100 के करीब अब भी अस्वस्थ हैं। उनका उपचार विभिन्न स्थानों पर हो रहा है। चिकित्सकों का माने तो धीरे धीरे सभी स्वस्थ हो जाएंगे। स्थिति बहुत हद तक सामान्य हो चुकी है। फूड पॉइजनिंग की आशंका जताई जा रही है। स्थानीय सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी डॉक्टर वेद प्रकाश का कहना है कि मामला पूरी तरह से फूड पॉइजनिंग का है। भोजन का कोई न कोई सामान विषाक्त होगा। यही कारण है कि तिलक समारोह में जितने लोगों ने भोजन किया वह सभी के सभी बीमार हो गए। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर को हाई कोर्ट से मिली राहत। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर को हाई कोर्ट से राहत मिली है। Jharkhand हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ दर्ज प्राथमिकी रद्द कर दी है। तोमर ने एक कार्यक्रम में नरेंद्र मोदी को मूछ और राहुल गांधी को पूंछ की बाल कहा था। उनके खिलाफ धनबाद में प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई थी। चार्जिंग के दौरान इलेक्ट्रिक स्कूटी में ब्लास्ट। कर्माटांड थाना क्षेत्र के अमराटांड गांव में सोमवार की रात साढ़े नौ बजे चार्ज के दौरान जोरदार आवाज के साथ इलेक्ट्रिक स्कूटी ब्लास्ट कर गई। इसके बाद स्कूटी से आग की लपेट और धुआं निकलने लगा। देखते ही देखते आग की लपटे ने खपरेल घर और घर के सामान को अपनी चपेट में ले लिया। इस संबंध में अमराटांड निवासी सफाउल मियां ने बताया कि स्कूटी ब्लास्ट होने के बाद आग लगने से करीब डेढ़ लाख रुपए के नुकसान का अनुमान है। Jharkhand में कोरोना के 246 नए केस मिले हैं, जबकि 412 मरीज स्वस्थ हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 2275 है। भारत में सड़सठ हज़ार पाँच सौ पाँच नए केस मिले, जबकि एक लाख चौंसठ हज़ार चार सौ पचपन मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या आठ लाख नवासी हज़ार छः सौ चौबीस है।
ग्यारह माह से नहीं मिला मानदेय, आंदोलन की राह पर पोषण सखी संघ। ग्यारह माह से मानदेय नहीं मिलने से Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी कर्मचारी पोषण सखी संघ आंदोलन की राह पर है। प्रखंड कार्यालय प्रांगण में मंगलवार को प्रदेश उप संरक्षक विद्यासागर मंडल की अध्यक्षता में प्रखंड इकाई रानेश्वर की बैठक हुई। बैठक में प्रदेश संरक्षक विजय कुमार, प्रदेश सलाहकार समिति सदस्य बच्चों मंडल उपस्थित थे। धनबाद में चाल धंसने से दो की मौत। Jharkhand में एक बार फिर बड़ा हादसा हुआ है। बीसीसीएल की लोहा पट्टी कोयलरी की बंद पट्टी चार नंबर इकलाइन के समीप अवैध उत्खनन स्थल पर मंगलवार की सुबह दस बजे अचानक चाल धंसने से दो लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में एक किशोरी भी शामिल है। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने बीसीसीएल की जेसीबी मशीन से मलबा हटाना शुरू किया। थोड़ा मलबा हटाने के बाद एक एक कर दोनों घायलों को मिट्टी हटाकर निकाला गया। इसके बाद परिजन दोनों को इलाज के लिए बोकारो जनरल अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया। नक्सलियों के गढ़ में डॉक्टर एसपी ने मरीजों की जांच की। नक्सली गढ़ में रहने वाले ग्रामीणों का पुलिस और सुरक्षा बलों के प्रति विश्वास बढ़ रहा है, इसलिए मंगलवार को कुरुमगढ़ थाना के सिविल गांव में सामुदायिक पुलिसिंग व सिविक एक्शन प्लान के तहत शिविर लगा तो इसमें हजारों की संख्या में ग्रामीण पहुंचे। यह कैंप गुमला पुलिस व सीआरपीएफ 218 बटालियन द्वारा आयोजित था। कैंप का नज़ारा भी खुशनुमा था। गुमला के एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब खुद डॉक्टर की कुर्सी पर बैठकर ग्रामीणों के स्वास्थ्य की जांच किए। दिल्ली में भाजपा सांसदों की बैठक। Jharkhand के भाजपा सांसदों ने दिल्ली में बैठक की है। मंगलवार को हुई बैठक में भाजपा विधायक दल के नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास भी विशेष तौर पर शामिल हुए। बैठक की अध्यक्षता Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने की। जानकारी के मुताबिक बैठक में Jharkhand में केंद्र सरकार की योजनाओं को धरातल पर उतारने को लेकर विशेष चर्चा हुई। वहीं Jharkhand में महागठबंधन सरकार को घेरने पर भी रणनीति बनी। बैठक के दौरान राज्य सरकार की विफलताओं पर सरकार को घेरने पर चर्चा हुई। राज्यपाल रमेश बैस सब परिवार पहुंचे प्रसिद्ध जोन्हा फॉल। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस मंगलवार को सब परिवार प्रसिद्ध जोन्हा फॉल घूमने पहुंचे। ये पहले राज्यपाल हैं जो जोन्हा का नज़ारा देखने पहुंचे। प्रकृति का आनंद लेने के लिए वे सब परिवार पहुंचे थे। परिवार के सदस्यों में पत्नी, पुत्रवधू, पोता व पोती सहित अन्य सदस्य शामिल थे। उन्होंने घंटों जोन्हा फॉल के प्राकृतिक नज़ारे का आनंद लिया। राज्यपाल करीब 500 सीढ़ियां उतरकर झरना के समीप पहुंचे, फिर नदी पार कर वन विभाग के वॉच टावर में गए। वे करीब तीन घंटे तक जोन्हा फॉल की वादियों में रहे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.